हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो हम आपको यह बताने जारा हों कि कैसे आप अपने Vivo Y72 Android में आप जो पैटन लॉक रिमूव कैसे कर सकते हैं अपने वाइल फोन से ठीक है पर यह पैटन लॉक रिमूव करने के बाद आपके फोन के सेटिंग कैसे काम करेगी आज के इस वी पेज में आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा पैटन का स्क्रीन लॉक का आपको यह उप्शन मिलेगा स्क्रीन लॉक पर सेलेक्ट करना है अब यहां पर आपने जो भी पैटन लॉक लगा रखाया उसे आपको यहां पर एंटर करना है ठीक है आपका नेक्ट पेज ओपन होगा यहाँ पर देखे लिखा हुआ pattern current screen lock यहाँ पर मेरा pattern lock set है पहले से ठीक है अब यहाँ पर pattern lock को remove करने के लिए आपको इस page में सबसे उपर यह first option मिलता है आपको known का इसे select करना है तो आपका page open होगा इसमें आपको remove का option नीचे मिलेगा remove पर select करना है ठीक है जब भी आप अपने phone की screen को off करेंगे इस तरीके से इसके बाद screen को on करेंगे ठीक है तो इससे क्या होगा आपके phone में जो आपने last page जो आपना छोड़ा होगा वो आपका direct open होगा ठीक है इस बीच में आपको कोई भी pattern lock लगा हुआ दिखाई नहीं देगा तो यह pattern lock remove होने के बाद आपके phone की setting कुछ इस तरीके से काम करेगी अब मैं आपको यह setting को ढूंडने का एक shortcut तरीका भी बता देता हूँ आपके mobile phone में इसके लिए आपको mobile phone का setting page ना फिर से open करना है starting से ठीक है तो चलिए हम यहाँ पर setting page को फिर से open करते है setting page में आपको सबसे उपर यह search icon को option select करना है और यहाँ पर आपको search bar में screen lock आपको type करना है यहाँ पर आप screen lock टाइप करेंगे तो आपको नीचे की side option show हो जाएगा यहाँ पर आपको screen lock का यह वाला option select करना है जिसके नीचे setting security लिखा होगा इससे क्या होगा आपको mobile phone आपको directly इस setting में आपको लेकर आजाएगा और इस setting को highlight करेगा तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया इस setting को ढूंटने का आपके mobile phone में